हलो गाइज वेल्कम टू विद्या फर्स्ट मैं उसुडील कुमावत और अभी तक हम लोग पढ़ शुके हैं क्लास 11 एकोनोमिक्स में कंज्यूमर इकलिब्रियम इन केस आफ वन कमोडिटी और आज हम बात करेंगे कंज्यूमर इकलिब्रियम इन केस आफ टू कमोडिटी तो हम लोग शुरुवात करते हैं कार्डेनल अप्रोच हम लोग पढ़ रहे हैं जिसमें हम लोग पढ़ेंगे कंज्यूमर इकलिब्रियम इन केस आफ टू कमोडिटी तो शुरुवात करते हैं कि तो गाइज बात करते हैं के सब्सक्राइब इसमें दो टाइप के लो जो है वो फॉलो होंगे पहला लो है लो आफ बीएब्यू लाफ डिमिनिसिंग मार्जिनल यूटिलिटी जैसा आप लोगों पर मैंने आपको पड़ाया है आपने पड़ा होगा कि जैसे से हम कोई यूटिलिटी जो है वो कम होने लग जाती है जैसे मैं आपको एक्जामपल दिया था कि आप पहला गुलाब रावन खा रहा है तो आपको ज्यादा स्टिस्ट्रेक्शन बिलेगा दूसरे पर थोड़ा कम तीसरे पर कम और ऐसा से जो है यूटिलिटी जो है आपकी फिंद यूटिलिटी चशग आप दो कमटिटी यूज़ कर रहा है तो जहां नेमार्जिन दुटाटी बराबर हो और पैसा पूरा यूट्लाइज हो जाए जजितक्ति आपके इंकम हो यूट्लाइज ऑर जहां पर आपको फिंदेनल दिद्रेक्ते वसेशन बोलेंगे को चेंज नहीं करना चाहता है ठीक वैसे जो सिंगल वाली जो बनलब कर एक लिए उतने टोपिक पड़ा था वह बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल यह इतना प्रैक्टिकल देखने को तो नहीं मिलता है आम दुनिया में आप इसको रिलेट करने जाएंगे तो बड़ा बड़ा मुस्किल सा लगेगा कि यारे क्यों पड़ रहे हैं तो ऐसा है जरूर लेकिन को समझने के लिए यह एक इंसाइट प्रवाइड कर सकता है इसलिए हम लोग यह चीजे पड़ाना है खेर शुरुवाद करता हैं के सब्सक्राइब को माल लेते हम की हम कोई दो टाइपी चीज रहे और दो टैप पीजिजें हैं पेले ही उसका नाम है एक्स ठीड और दूसरे जो चीजे मिजल करने सानाğम है यह अब उसके कुछ यूनिट चल्ड करेंगे और सी बात हैं तो जैसे हमने इसकी एक यूनिट करें कि हम पहले एक की बात कर लात एक्स में माल लो कि हमें उस यूनिट कर दिमने की तो हमें उससे मिलना जो मार्जीनल यूटिलेटी एंड यू तो अभी मुए एक्स मजाएगा तो मार्जी वह हो गई टुवेल क्योंकि जिसे सम्सक्षा बढ़ाते हैं उसका उससे मिलने एक प्ट्री कहां जाती का मगा लग जाती है को मालूमें लौब यूमें में के तहर थीकर तीजिसरे और कंजम की गम हो गई चोद्रेंगा जींट की और कम यूटि यूटिटी जो है ओर कम होगी शीटे प्रक्रों की फिर हमने और यूटिलेटी और हमने चंजुम्ट जेख कम होती गई। कि इस जिर से हमने थे इसकी हिए उसको मिल लिया smartphone जिए पहले उसके करता हमें समय म्मई ऐसकंशुम पिर और कम हो गई पिर और कम हो गई पिर उर कम वो गयी फिर और कम वो गयी ठीक है यह जैसे सेमें पढते हैं कर चाहिक है हम यूटिलीटी लो कम होती यह बात तो पहले से मालूप हो सकता है आपको यह पुर्शन में भी रखा ऑद आपको यह फिर रखा है और आपको 2-3 चीज़े और भी दे रखी होगी दो तषीजह कॉन सी दे रखे होगी दो-तीन जीज़े आप दे रख conta एक शितो यह दे रखे कि मार्जूम ले कि अप्क वाली इन मालते हूं मैं कि स्कॉशन में आपको दे Br designer मार्जिनी एक व्यू उट्याइम जो हैं आपको दे रखा है प्वोर तो मैंने यह पर फॉर कि मुझे एक ओड़ी दियुछ होगी आपको क्वा अप्ट एक्स और प्राइस वाई आपको दी योगी है तो है ज को दिवाइड करता हूं M U X को P X से डिवाइड करता हूं और M U Y को T Y से इस दी में डिवाइड करता हूं तो कि खाप वर्मन रुपीस से डिवाइड करेंगे तो क्या आएका तो आएका तो भई ही है ना 14 12 10 8 8 के बाद 6 4 or 2 or 2 or 2 or is it I say I get 10 8 6 4 2 0-1 ठीक है अब यह सामने क्यों किया क्योंकि हमने एक चीज फाइंड आउट पड़ना वो चीज का नाम गया है उस चीज का नाम है consumer equilibrium in case of two commodities अब consumer equilibrium in case of two commodities का बोलती है consumer equilibrium in case of two commodities जो है वो यह बोलता है कि mux डिवाइड भाइड पी एक्स इस उपल टू एम यू वाइड भाइड भाइड पी वाइड शूट भी एक्वल टू एम यू एम यह लिए कि consumer equilibrium वहां बनेगा जहां पर mux को उसकी प्राइस से डिवाइड करते हैं यहां दोनों इक्वल होंगे उस लेवल को हम consumer equilibrium बोलेंगे इन केसाथ two commodities ठीक अब जो मैं आपको शुरुआ पर में आप पूला था कि यहां दो टाइप के लोग फोलो होते हैं पहला तो अब आपको यह ऐसी situation देखना है जहां पर दोनों बराबर हो रहे हो तो इस question में आप देखेंगे कि इस question में कहां ऐसा हो रहा है जहां पर भी ऐसा हो रहा है वह जगा में जो है find out करना है तो वह जगा में देखना है देखें आप आफिर एक और दूसरी condition आ जाएगी दूसरी condition आ जाएगी आपको कि यह आपको question दे रखा होगा कि हमार पास income कितनी है तो मैं इस question में आपको मैं बल रहा हूं कि हमार पास question में माल लेता हों मैं कि मुझे जो total income जो है मेरे पास है total जो मुझे खर्च करना है वो है 10 रूपीज है कितने हैं पर मुझे 10 रूपीज ही खर्च करना है यह एक condition यह भी है आब यह condition कैसे भी हो रही है यह condition यह ही पर ही फुलफील हो रही है ऐसा क्यों देखे एक तो यहां पर एक मार्जिनल यूट्रिटी दोनों की बराबर हो रही है पहले चीज यानि कि यह लिए कंडिशन तो फुलफील होई गई करें तो हमें पता चलेगा कि चार उनिट जो है उसको एक सी खरीदना चाहिए यह में को देखने से पता चल ला है अब इसमें यह भी हो रही है कि यहां पर क्या होगा हमारे दस रुपे पूरी उटलाइज जाएंगे देखें आप इसको की फ्लस प्यिग इंटू हम कर लेते हैं और भी य इन्टू लाइज ये लिगष हम कर लेते हैं लेकि जुनकी आपको तो पी एक्स यानि की कितना है प्राइस में दे रहा पल पहले से आपको दे रहा यह यह रहा वन दे रहा वन इंटु दे रहा है कि रासिट प्लस पी यह यहां पर आपकी इंकम भी जो है वो पूरी यूज हो रही है ठीक इंकम हो रही है पूरी इंकम यूज हो रही है कि जहाँ पर Mux upon x is equal to Mux upon p'y है ठीक थीक तो यह इस टाइप का सेड्यूल आपने बनाना है आपको यह चीज़े दे रखी होगी और यह चीज़े भी आपको दे रखी होगी ठीक और सब्सक्राइब करने के बाद में पिर आप चाहें टो जाहें नहीं है आप को चाहना यह आप इसको एक डियाग्राम के तूर्ण करते हैं देखें आप इशा से से एक्स को बना दिया और उस तरब से जो है वाई को बना दिया एक्स को अब आप देखें कि यह वाला जो पॉइंट है इस वाले यह बना देखें कि लुक्त तो इसको पॉइंट को से वाले पॉइंट को हम हम एक कणूब बनाएंगे इसका बनाएंगे तनी कि तो इसको बनाएंगे तप्ति घिर्ण 따नी पालों करनेगा सास्ट को सॉमझे एक कर्व और दूस्रा इस एक कर भाना जिसको हम बोलेंगे एंब्arta यू वाई कर बढ़ा कि कर और यह वोट कि ए द्सिक्त पर मिए इनल Τुर ऐस थी का आपको यह समझ में आया होगा आपको एक समझ में नहीं होगी के इतना कुन सूचता है देखे मैं आपको बदा दूँ कि प्रैक्टिकल लाइप में ऐसा ना कोई थोचता है ना कुछ है ये बात कहा फॉलौ होगी जब कोई साइकलोजी को समझना चारा है को समझना चारा है तो यह उसको एक इस्टिक देगा एक आइडिया देगा कि मैं किस तरीके से इसको जो है कंजूमर की साइकलोजी को मैं समझू कंजूमर को मैं समझू तो वहां पर यह थियूरी जो है आप हेल्प करेगी जैसे कि आप देखें लोग बेमियो बिलकुँ नहीं हो रहा हुआ यह आपकी समझ से थोड़ा बहार जा रहा इसलिए लेकिन हमें जब हम समझ रहे तो हमें थोड़ा जाना पड़ता है ना आपका यह सिर्फ वर सिब्सक्राइब क्लास 11 इस्टूडेंट की बात करें तो आपको क्या रिप्रजेंट करना आपको करना है और जो है इंकम कर्जीम हो रही है उसको भी आपको इस तरीके से रिप्रजेंट करना है अब बात यह कि सर यह तो आपने बना बनाए कोश्चन ले लिए हम मन से कोई सब लिए तो दो कुम आइडिया इसमें यह दोनों फीट बैट रहा है एससी प्रिशन बेठाने क यह तो किसी एक अग्जामबल को आपको लेकर करना रहें तो आपको यह चीजे सब्सक्राइब ले ले और और आराम से इस टाइब के आप को सोल करें फिर मिलते रहेंगे तब तक के लिए अलविदा हावग रड़े तैंक यू बड़े माच